झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
देश के सबसे बड़े प्याज उत्पादक राज्य महाराष्ट्र में किसान इन दिनों कौड़ियों के भाव प्याज बेचने के लिए मजबूर है। कहीं 150 तो कहीं 200 रुपए प्रति क्विंटल के रेट पर प्याज बिक रहा है। लेकिन क्या दूसरे राज्यों में भी ऐसा ही हाल है? बिहार में हालात महाराष्ट्र के बिल्कुल उलट है। देश के कुल प्याज उत्पादन में बिहार की हिस्सेदारी 5.61% है। यहाँ पर प्याज का न्यूनतम दाम 1000 से 1600 रुपये तक है, जबकि महाराष्ट्र में इतना अधिकतम रेट भी नहीं है। उत्तर प्रदेश के किसानों को भी महाराष्ट्र के मुकाबले प्याज का दाम ठीक मिल रहा है। उधर केरल की एक मंडी में ये 4500 रुपये प्रति क्विंटल तक का दाम पहुंच गया है। महाराष्ट्र के कई बाजारों में प्याज के दाम में इतनी गिरावट आ गई है कि किसानों को लागत भी नहीं मिल पा रही है, जिससे किसान परेशान हैं। वहीं अहमदनगर जिले की अकोल मंडी में 15 मई को प्याज का न्यूनतम रेट सिर्फ 150 रुपये प्रति क्विंटल रहा, जबकि पुणे जिले की जुन्नर मंडी में ये 300 रुपये प्रति क्विंटल का न्यूनतम दाम रहा। ऐसे में किसान सरकार से सवाल कर रहे हैं कि इस तरह इनकम डबल कैसे होगी। वहीं बिहार के किशनगंज जिले की ठाकुरगंज मंडी में 15 मई को प्याज का न्यूनतम दाम 1850 रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गया, जबकि अधिकतम 2100 रुपये और औसतन दाम 2000 रुपये रहा। महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संगठन के अध्यक्ष भारत दिगोला का कहना है कि महाराष्ट्र में ट्रेडर्स की लॉबी बहुत मजबूत है। वो अपने हिसाब से मार्केट को चलाती है, मुनाफा भी कमाती है, उन पर सरकार का कोई अंकुश नहीं है। इस बार उत्पादन भी महाराष्ट्र में अच्छा है, लेकिन इतना अधिक नहीं है कि दाम सिर्फ 4 से 5 रुपए प्रति रुपए किलो मिले। इसलिए सरकार प्याज पर भी न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP घोषित कर दे, तब जाकर पूरे देश के प्याज उत्पादक किसानों को फायदा मिलेगा। वरना इस बार तो प्याज की खेती करने वाले महाराष्ट्र के किसानों को काफ़ी नुकसान हो रहा है, क्योंकि उत्पादन लागत भी नहीं निकल रही है। Bureau report, Market Times TV.
आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।